सीने में जलन, आंखों में तूफान सा क्यों है, इस शहर में हर शख्स परेशान सा क्यों है। दोस्तों, जाहिर सी बात है कि जिस समीक्षा अधिकारी परीक्षा की तैयारी आप लोग पिछले तीन महीने, छह महीने, साल भर से कर रहे हैं, आखिरकार वह दिन नजदीक आ गया है जब आपके मन मस्तिष्क में इसको लेकर के तमाम सारी उलझने, परेशानियों का सबब बनना लाजमी है। ऐसे में आज के अपने इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कुछ इन्हीं मनोवैज्ञानिक और तथ्यात्मक बातों पर, जिसकी एक लंबी फहरिस्त आपके तरफ से क्वेश्चंस के रूप में डिमांड की जा रही थी। उन सभी को हमने आज अपने इस वीडियो के माध्यम से बताने का जिम्मा उठाया है। और इस दिशा में सबसे पहला प्रश्न जो आप लोगों का है वो ये है कि अंतिम दिन में क्या पढ़ना उपयुक्त रहेगा। अंतिम दिन के लिहाज से देखा जाए तो देखिए, हमें पढ़नी कुछ केवल उन्हीं चीजों को है जो कि फैक्चुअल नेचर की हैं। कॉन्सेप्ट्स पे नहीं जाना है क्योंकि कॉन्सेप्चुअल चीजें हमारे दिमाग में बनी ही रहती हैं, उन्हें अंतिम टाइम पे रिवाइज करने से कोई खास लाभ नहीं होगा, बल्कि जो प्योर फैक्चुअल नेचर की है उनको देखना चाहिए। और उसमें यदि बात करें तो यहाँ पे हमारा एक तो एग्रीकल्चर का डेटा हो गया, एक आपका मिनरल्स का डेटा हो गया, एक आपका वनाच्छादन और वृक्षावरण वाला जो डेटा हो गया, वनाच्छादन का जो डेटा हो गया, ये सभी कुछ डेटा ऐसे हैं जो कि बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण होते हैं। एक आपका सेंसस का डेटा हो गया, ये सभी डेटा ऐसे हैं जो अक्सर आपको भूलने की ये यहां पर संभावना रहती है। अब ये सेंसस चाहे यूपी का कहें और इंडिया का कहें, ये दोनों दोनों ही बेहद जरूरी है आपके लिए लास्ट टाइम को रिवाइज करने के लिए। और यहां पर ये सभी डेटा से संबंधित चीजें हम लोगों ने अपने ऐप पर फ्रीली प्रोवाइड करा दी हैं, जहां पर 50 हार्ड डिस्क चलता है उसी फोल्डर के भीतर। तो वहां पर इन सभी चीजों को आप आसानी से जाकर डाउनलोड करके कुछ पेजेस के फॉर्म में है जिससे आप इसको पढ़ सकते हैं। लास्ट डे में अच्छी तरीके से कंठस्थ कर लीजिएगा, न्यूनतम आपको यहां से चार से पांच प्रश्न निश्चित तौर पर दिखेंगे। उसके बाद यदि हम लोग बात करें तो अंतिम दिन में पढ़ने के लिए एक जो महत्वपूर्ण चीज है वो है आपका करंट अफेयर्स। करंट अफेयर्स वैसे भी आप लोग इस समय पढ़ ही रहे होंगे, किंतु करंट अफेयर्स का जितना भी हम लोगों ने अपने नोट्स के रूप में फ्रीली अपने ऐप पर अपलोड किया है, उसमें से जो हाईलाइटेड पोर्शन है, हाईलाइटेड पोर्शन को आप लोग निश्चित तौर पर रिवाइज कर लीजिएगा अपने लास्ट डे पर, उसका एक सुपर फास्ट रिवीजन। और उसके साथ साथ स्पेशली अगर आपको थोड़ा भी संशय हो कि आप इसे नहीं कर पाएंगे तो कम से कम जो संक्षिप्तियों वाला पोर्शन है, यानी जो मैगजीन के आपके सबसे अंत में हिस्सा रहता है, उन संक्षिप्तियों को जरूर से रिवाइज कर लीजिएगा। वो ऐसी चीज है क्योंकि नेशनल इंटरनेशनल के इवेंट्स जो भी हम लोगों ने अपने क्लास में डिस्कस किए हैं वो तो आपके लिए याद रख पाना फिर भी आसान है, परंतु जो संक्षिप्तियां होती हैं वो प्योर फैक्चुअल नेचर की होती हैं, इसलिए लास्ट डे पर उन्हें पढ़ना बहुत ज्यादा जरूरी है। उसके बाद यदि बात करें तो एक और महत्वपूर्ण चीज जो मैं आपसे कहना चाहूंगा कि अंतिम दिन इतना भी ना पढ़िएगा कि आप रात में प्रॉपर नींद ना ले सके। न्यूनतम छह घंटे की नींद आप कल के लिए रिजर्व करके रखें, चाहे आपका जितना भी सब्जेक्ट बाकी रहे, जो भी कुछ बाकी रहे, नींद से कॉम्प्रोमाइज नहीं करिएगा, क्योंकि इसका दुष्परिणाम मैं स्वयं भुगत चुका हूं, जबकि पेपर में सही टिक करने के बावजूद भी ओएमआर में मैंने सीरीज गलत भर दी और उस वजह से तीन चार प्रश्न लगातार गलत हो गए। तो इसलिए नींद की यहां पर बहुत जरूरी भूमिका है, अंतिम दिन पर प्रॉपर नींद लें। अगले प्रश्न पर आते हैं, लास्ट डे क्या पढ़ें, ये सभी फैक्चुअल चीजें आप लोग पढ़ दीजिएगा, हाईलाइटेड फॉर्म में भी दिया हुआ है, इस वजह से आपको बहुत ज्यादा समय नहीं लगने वाला है। दोनों पेपर के गैप में क्या पढ़ें, एक प्रश्न यह रहता है कि जीएस और हिंदी का जो गैप होता है उसके बीच में क्या पढ़ना समीचीन रहेगा। उस पर यदि बात करें तो मैं आपसे कहना चाहता हूं कि देखिए, जो आपका जीएस का पेपर है, अगर वह आपका बहुत अच्छा हो जाए तो आपको ओवर कॉन्फिडेंट नहीं हो जाना है कि अपना ले जाके इधर उधर घूम रहे हैं, दोस्तों से बतिया रहे हैं, और अगर वो खराब हो जाए तो आपको वहीं पर गिव अप नहीं कर देना है। ये कोशिश करनी है कि वो जो गैप है उसमें आप इस तरह से चीजों को रिवाइज करें ताकि आपका जो भी चीजें जीएस में कम रह गई वो यहां पर हिंदी में फुलफिल हो जाए और अंतिम रूप से आप लोग कट ऑफ क्लियर कर सकें। इसलिए इस जो तीन घंटे का लगभग समय रहता है आपके पास, नेट ढाई घंटे तो रहेंगे ही, उस ढाई घंटे का सदुपयोग करके आपको क्या चीजें पढ़नी है तो उसमें देखिए हिंदी में आपका जो विलोम शब्द का टॉपिक है, जो अनेक शब्दों के लिए एक शब्द है, और उसके साथ साथ जो वाक्य शुद्धि है और विशेषण विशेष, इनको आप कोशिश कीजिए कि मत पढ़िएगा, क्योंकि विलोम अनेक शब्दों के लिए एक शब्द और वाक्य शुद्धि, ये सभी ऐसी चीजें हैं जो कि आपने पहले पढ़ रखी हैं। जब आपको आपके समक्ष वो ऑप्शन के रूप में आएगा तो आपको उसको पाने में, उसको समझने में बहुत ज्यादा मुश्किल नहीं होगी। वहीं विशेषण विशेष या वाक्य शुद्धि जैसे जो एग्जाम्पल्स आपने पहले पढ़े हैं वो दरअसल कॉन्सेप्चुअल नेचर के वो प्रश्न बनते हैं, इसलिए बहुत ज्यादा आपको उसमें लास्ट टाइम के रिवीजन में आसानी, लास्ट टाइम के रिवीजन के लिए उपयुक्त नहीं रहेगा। कोशिश करिए कि इसके अलावा जो सेक्शन है, स्पेशली यदि मैं बात करूं पर्यायवाची की, पर्यायवाची के जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है उसको अपने गैप में जरूर पढ़ लीजिएगा, क्योंकि पर्यायवाची में ज्यादातर जो प्रश्न आते हैं वो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के रिपीटेड नेचर वाले ही प्रश्न आते हैं, इसलिए पर्यायवाची को अच्छे से कर लेना है। वर्तनी शुद्धि जो है, वर्तनी शुद्धि में कौन सी वर्तनी कैसे लिखी जाती है, अब हिरण्य कश्यप होता है, हिरण्य कशिपु होता है, ये सभी चीजें आप लोग लास्ट टाइम पर भी एक बार रिवाइज कर लेंगे तो अच्छा रहेगा, और समय बचे तो तत्सम तद्भव भी एक बार देख लीजिएगा, थोड़ा बहुत वहां पर भी कंफ्यूजन की स्थिति बनी रहती है। ये तो हो गया आपका बात कि दोनों पेपर के गैप में क्या पढ़े। समय आपको वेस्ट नहीं करना है। अगर आप कुछ नहीं भी पढ़ना चाहते हैं तो चुपचाप अपना किनारे पर जाके बैठ जाइएगा, पर बातचीत करने में इधर उधर इसमें अपना समय बचाइएगा।
क्योंकि उससे दिमाग भी कहीं ना कहीं अस्थिर होता है। कुछ लोग तो इतने महान होते हैं कि वो उसी समय पर जीएस की आंसर की भी मिलाने लगते हैं। वो काम कतई ना कीजिएगा, अपने अगले पेपर पर ध्यान दीजिएगा। आगे बढ़ते हैं और कुछ लोगों की यह समस्या है कि भाई उन्हें पढ़ा हुआ याद नहीं हो पा रहा है। तो जो पढ़ा हुआ याद नहीं हो पा रहा है, यानी सब कुछ ऐसा लगता है कि आप भूल रहे हैं, तो उस पर मैं यही कहना चाहूंगा कि भाई मैंने पहले भी कह रखा है कि आपको कोई आंसर राइटिंग नहीं करनी है पेपर में जाके, कोई मेंस का पेपर नहीं है कि आपको जीएस के आंसर्स लिखने हैं, बल्कि आपको करना क्या है, जो भी चीज आपने दो तीन बार देख रखी है, मैटर को एक दो बार देख रखा है, पढ़ रखा है, वो आपको वहां पे उसका ऑप्शन मिलेगा और जब ऑप्शन मिलेगा तो प्रश्नों को करना आसान रहता है। इसलिए अगर आपने पूरी मेहनत के साथ में पिछले छह सात महीने में जो भी आपने तैयारी की, अगर दो तीन बार भी आपकी नजरों के सामने से वो मैटर गया है तो ऑप्शन अपने आप आपको हेल्प करेगा अपना उत्तर सही कराने में। तो इसलिए जो लोग ये सोच रहे हैं कि पढ़ा हुआ याद नहीं हो पा रहा है, आपको लग सकता है ऐसा, जब आप उसको रिकॉल करें तो आपको लगेगा कि शायद ये मुझे नहीं याद है, परंतु जब ऑप्शन देखेंगे तो आपको वो चीज आपके समक्ष उपलब्ध हो जाएगी, आपकी आंखों के सामने रहेगी, प्रत्यक्ष रहेगी। अगला यदि बात करें SAFE SCORE क्या हो, इसको लेकर के तमाम सारे लोगों को प्रश्न आता था। इस पर मेरा कहना सिर्फ इतना है कि पहले भी मैंने बोल रखा है 130 के अराउंड आप मान के चलिए ये आपका SAFE SCORE होना चाहिए। ये SAFE SCORE माना जाता है 130, जिसमें अगर आप जीएस की बात करें तो जीएस में आपका लगभग 75 टू 80 मार्क्स स्कोर करना चाहिए और हिंदी की यदि बात करें तो आपका 52 टू 55 मार्क्स यदि आप स्कोर करते हैं तो एक अच्छा स्कोर माना जाएगा, आपका कट ऑफ निश्चित तौर पर क्लियर होगा। तो यहां पे 130 एक SAFE SCORE है, आपको बहुत ज्यादा हवा हवाई टारगेट नहीं सेट करना है, हवा हवाई अपने दावे अपने मन में मनगढ़ंत नहीं बनाकर जाने हैं जिसकी वजह से आप पहले से ही तनाव में रहें। केवल आपको हिंदी में कोशिश करनी है बावन तिरपन नंबर आ जाएं और यहां पर जीएस में 75 से ऊपर आ जाएं, उतने में आपका सिलेक्शन निश्चित तौर पर हो जाएगा और उससे ज्यादा आते हैं तो वो आपके लिए बेहतर है, किंतु ज्यादा आए ही इसका तनाव अपने मन में ना लीजिएगा। अगली बात करें कि कितने प्रश्न ATTEMPT करें। ये जो प्रश्न है कि कितने प्रश्न आप लोगों को ATTEMPT करना चाहिए, ये दरअसल एक यूट्यूब से उपजा हुआ प्रश्न है। ये पर्सन टू पर्सन बहुत ज्यादा डिफर करता है, यानी हर कोई व्यक्ति कितनी उसकी एक्यूरेसी है, किस प्रकार से वो प्रश्नों को सॉल्व करता है, ये उस पर डिपेंड करता है। लेकिन फिर भी अगर आप लोग मुझसे पूछेंगे ही तो मैं कहना चाहूंगा कि लगभग आप लोग ये मान के चले कि जीएस के स्तर पर, यानी जीएस के स्तर पर अगर आप लोग 110 के ऊपर नंबर अगर वो ATTEMPT करते हैं क्वेश्चन, 110 के ऊपर आप लोग 112, 115 तक ATTEMPT करते हैं तो वो आपके लिए अच्छी स्थिति मानी जाती है।
अब कुछ लोग इसमें हो सकता है कहें कि 125, 30, 35 तक ATTEMPT कीजिए, पर वास्तव में इतना हो नहीं पाता है। 120 के ऊपर भी हो पाना बहुत मुश्किल रहता है। तो इसलिए कोशिश कीजिए कि 110 के ऊपर आप ATTEMPT करें ही, उससे कम ना ATTEMPT करें, उसमें थोड़ा सा खतरा रहता है। 110 के ऊपर यदि आप ATTEMPT करेंगे तो ये मान के चलिए आपका 25 से 26 नंबर जो है वो 25 से 26 क्वेश्चन ये आपके जाने ही हैं, गलत होने ही हैं। लगभग एक जो एवरेज एक्यूरेसी रहती है वो इसी के इर्द गिर्द बैठती है। यानी 25 से 26 नंबर जब आपके गलत हो जाएंगे तो ये 25-26 जाएंगे ही, और साथ में इसकी निगेटिव मार्किंग, तो वो ओवरऑल आपका 80 के करीब आपका स्कोर पहुंच जाता है। यानी 112 15 नंबर के क्वेश्चन यदि आप GS में ATTEMPT कर लेते हैं तो वो आपके लिए एक SAFE SCORE के करीब पहुंचाने में मददगार साबित होगा। हिंदी की यदि बात करें तो हिंदी में आप कोशिश कीजिए कि 55 प्लस आपको ATTEMPT करने चाहिए। 55 के ऊपर वह कोई भी संख्या होती है, 56, 57, 58, कुल मिलाकर आपको ध्यान ये रखना है कि प्रथम दृष्टया जब आप पेपर को सॉल्व करें तो सबसे पहली बार में आपको जितने भी प्रश्न आते हैं वो तो आप लोग टिक कर ही लेंगे, लेकिन उसके साथ साथ आप कोशिश ये करें कि जब दूसरी बार में पेपर सॉल्व करें तो जिन भी प्रश्नों में आपको दो ऑप्शन में कोई भी कंफ्यूजन हो रही है उनको जरूर सॉल्व कर लें, उनमें उनको जरूर आप एक रिस्क लेकर खेल जाएं, क्योंकि ये जो दो ऑप्शन में यदि आपको कंफ्यूजन हो रही है ये इस बात का इशारा करता है कि एक तो यहां पर 50% की प्रोबेबिलिटी होती है उस प्रश्न के सही होने की, और दूसरी बात कि यहां पर निगेटिव मार्किंग जो है वो 1/3 है, कम है, तो इस वजह से आप इस प्रश्न को खेल सकते हैं। आगे यदि बात करें तो अच्छा, एक बात मैं और कहना चाहूंगा, कई लोग ये भी पूछते हैं, मान लीजिए कि कोई आपकी बुक है, सॉरी ये आपका मान लीजिए कोई पेपर है, अब ये यदि आपका पेपर है तो उसमें आप जब भी इस पेपर को यहां से यहां तक सॉल्व करें, यानी दो पेजों को आप सॉल्व कर लें, अगले पेज पर जाने से पहले मेरी यह सलाह रहेगी कि आप लोग उसका ओएमआर फिल कर लें और फिर अगले पेज पर जाएंगे तो आपका ओएमआर की फिलिंग भी आपके साथ साथ होती रहेगी। ये एक अच्छी स्थिति मानी जाती है, आपके पास अंतिम समय में बहुत ज्यादा तनाव नहीं रहेगा कि आप ओएमआर फिल नहीं कर पा रहे हैं, क्योंकि ओएमआर भरने में भी ठीक ठाक टाइम लग जाता है। आगे बात करें कि कितने प्रश्न ATTEMPT करें, ये हमारा हो गया। उसके बाद देखते हैं कि अभी बहुत कुछ पढ़ना बाकी है। आप लोगों में कई सारे लोग होंगे जिनका हो सकता है कि करंट अफेयर्स का एक पूरा का पूरा सेक्शन बाकी हो, हो सकता है किसी विषय का कोई सेक्शन बाकी हो, या हो सकता है कि कोई पूरा का पूरा विषय ही बाकी हो, ऐसी समस्या भी हो सकती है। तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि कोई भी व्यक्ति ऐसा नहीं होता है जिसका कुछ ना कुछ छूटा ना हो। ज्यादातर लोगों के साथ यही समस्या होती है कि उनका कुछ ना कुछ चीजें बाकी रहती ही हैं।
तो यहाँ पर हमें यह समझना है कि जो इस समय आपकी ये जो चार पाँच दिन, दस दिन है, उसमें जो चीज़ आप पढ़ाई कर रहे हैं, इससे आपकी परीक्षा में सफलता नहीं निर्धारित होती है, बल्कि जो आपने पिछले छह महीने, सात महीने, आठ महीने से पढ़ाई की है, उसमें निर्धारित होती है। ये चार पाँच छह दिन में आपके परीक्षा की तैयारी को धार ज़रूर दी जाती है, परंतु ये इतना ज़्यादा प्रभावी नहीं होता है कि आपके उस परीक्षा में नकारात्मक रिज़ल्ट की ओर आपको अग्रसारित करे, ऐसा नहीं होता है। आपको परीक्षा में सफलता जो मिलेगी वो पिछले छह सात महीने की मेहनत के आधार पर मिलती है। दूसरी बात एक यह भी है कि जैसा कि एक फ्रेंच दार्शनिक हुए हैं लोंजाइनस, उन्होंने कहा भी है कि कोई भी कृति, कोई भी अगर पेंटिंग है वो सौ प्रतिशत दोष रहित नहीं होती है, कुछ ना कुछ उसमें त्रुटियाँ रहती ही हैं। इसी प्रकार से आप में जितने भी लोग तैयारी कर रहे हैं उन सभी में कोई ना कोई ऐसी त्रुटि, कोई ना कोई सेक्शन उनका छूटा रहता ही है। आपने पहले तो पढ़ा हुआ है उन चीजों को, उससे आपको संतोष करना है। जो भी चीजें ऐसी छूटी भी हुई हैं उनको अपने दिमाग में ना हावी होने दें। अगर दिमाग में वो चीज हावी हो गई और आप अंडर कॉन्फिडेंट फील कर रहे हैं तो फिर आपके लिए समस्या हो जाएगी। कॉन्फिडेंट आप में कम होना ये सभी के साथ होता है, परंतु जो लोग सफल होते हैं वो लोग दरअसल उस कॉन्फिडेंस को मैनेज करना जानते हैं, वो अपना काम फिर भी यूँ ही बदस्तूर जारी रखते हैं। और अगर आप भी अपना काम ऐसे ही जारी रखें, जो एक दिन की केवल बात है और उसको इस प्रकार से सारी चीजें ऐसे पढ़ लेते हैं जो भी आपको कल के लिए पढ़ना अपेक्षित है, यदि उसको आप पढ़ लेते हैं तो निश्चित तौर पर आपके लिए वह एक बेहद ही मजबूत स्थिति होगी। आप अंडर कॉन्फिडेंट होते हुए भी परीक्षा में अच्छा परफॉर्म कर पाएँगे। अगला जो यदि यहाँ पर देखूँ मैं तो यहाँ पर एक प्रश्न है कि कॉन्फिडेंस नहीं आ पा रहा है, मतलब आपने पढ़ा तो खूब है, 50 हार्ड डे चैलेंज जो हम लोगों के द्वारा चलाया जा रहा था उसको भी आपने बहुत अच्छी तरीके से फॉलो किया है, लेकिन उसके बाद भी हो सकता है कि आप में कॉन्फिडेंस ना आ पा रहा हो क्योंकि आपकी काफी सारी चीजें छूटी हुई हो। लेकिन मैं आपको फिर से वही बात कहना चाहूँगा कि अंडर कॉन्फिडेंट जो हैं आप लोग, वो आप में से ज्यादातर लोग होते हैं, लगभग सभी लोग अंडर कॉन्फिडेंट होते हैं। जो इस बार का हो सकता है टॉपर भी हो, वो भी दरअसल इस समय अंडर कॉन्फिडेंट फील कर रहा होगा, परेशानी फील कर रहा होगा। तो इसलिए आपको, आपके लिए कुछ नया नहीं है, आपकी जो साल भर की मेहनत है उसी पर आपका परिणाम निर्भर करेगा। जहाँ पर ज्ञान होता है, जब आप लोग पढ़ते हैं चीजों को तभी आप लोग समझ पाते हैं कि हमने क्या-क्या चीजें नहीं पढ़ी हैं। यानी जहाँ ज्ञान होता है वहीं पर संदेह उत्पन्न होता है, जहाँ पर ज्ञान नहीं होता है, जो नहीं पढ़ेगा उसको पता भी नहीं चलेगा कि क्या चीजें छुटी हुई हैं, क्या पढ़ी हुई हैं। इसलिए अगर आप पढ़ रहे हैं तो थोड़ा बहुत संदेह, थोड़ा बहुत अंडर कॉन्फिडेंस आना लाजमी है, परंतु एक चीज यहाँ पर मैं और भी कहना चाहूँगा कि जो एक्चुअल पेपर है आपका, जो आप लोग अभी टेस्ट सीरीज सॉल्व करते हैं, जिसकी वजह से आपको थोड़ा बहुत अंडर कॉन्फिडेंट फील करते भी हैं, जो एक्चुअल पेपर है आपका वो उस टेस्ट सीरीज से हल्का ही आता है, मतलब उससे सरल ही आता है। टेस्ट सीरीज थोड़ी सी टफ बनाई जाती है, इसलिए अगर टेस्ट सीरीज में आपके कम नंबर आ भी रहे हैं तो इस बात से कतई प्रभावित नहीं होना है कि आपके परीक्षा में भी कम नंबर आएँगे। परीक्षा में आपका स्कोर अच्छा ही होगा अगर आप लोग अपने मस्तिष्क को मजबूत रखेंगे इस परीक्षा के लिए। इसलिए अपना काम बस शिद्दत से करते रहें। अगर कुछ आपने नहीं भी रिवाइज कर पाए हैं, अगर कुछ पोर्शन आपका छूट भी गया है, तो ये कोई आप गारंटी नहीं ले सकते हैं कि उसी पोर्शन से ही प्रश्न पूछे जाएँगे, और अगर उसी पोर्शन से प्रश्न पूछे भी गए तो सारे के सारे आप प्रश्न गलत ही कर देंगे। इस बात को तो आप खुद भी नहीं मानेंगे। तो मतलब जो भी चीजें छूटी हैं उसको वैसे ही बने रहने दीजिए। आपको अपने मन मस्तिष्क में इस चीज को हावी नहीं होने देना है कि आप किसी भी प्रकार से किसी भी मोर्चे पर खाली हैं। आपने पहले सब कुछ पढ़ रखा है, इस बात का विश्वास कीजिए। और जो 50 हार्ड डे चैलेंज स्पेशली हम लोग फॉलो कराए हैं, जिसमें कि आप लोग पिछले 50 दिन से सारी चीजों को लगभग 3 बार रिवाइज कर चुके हैं, विश्वास मानिए अगर वो आपको याद नहीं भी है, केवल आपने उनसे एक गो थ्रू भी हुए हैं, तो ऑप्शंस आपको खुद ही आपके परीक्षा में सफलता का आधार तय कर देंगे। और यहाँ पर एक चीज मैं लास्ट में बस यही कहना चाहूँगा कि जितनी भी चीजें यहाँ पर आप लोगों के प्रश्न आए थे, मैंने कोशिश की है कि वो बातें यहाँ पर हो जाए। इसके अतिरिक्त भी यदि कोई बात आपको समझ में आती है तो आप जरूर एक बार मैसेज कर दीजिएगा, उसका कुछ माकूल जवाब मैं देने की कोशिश करूँगा। अंत में मैं यही कहना चाहता हूँ कि आप लोग इस परीक्षा में पूरे कॉन्फिडेंस के साथ में जाइए, बिना किसी भय के कि इसमें 11 लाख लोग दे रहे हैं, 12 लाख लोग दे रहे हैं। इस बात को अपने मन मस्तिष्क में बिल्कुल भी ना हावी होने देना चाहिए। और आप यदि कोशिश करेंगे, आप यदि अपने आप पर भरोसा करेंगे तो इस परीक्षा में निश्चित रूप से अच्छा परफॉर्म करेंगे। कहा जाता है, करे कोशिश अगर इंसान तो क्या-क्या नहीं मिलता, वो उठकर चलकर तो देखे जिसे रास्ता नहीं मिलता। करे कोशिश अगर इंसान तो क्या-क्या नहीं मिलता, वो उठकर चलकर तो देखे जिसे रास्ता नहीं मिलता। भले ही धूप हो कांटे हो पर चलना ही पड़ता है, किसी प्यासे को घर बैठे कभी दरिया नहीं मिलता। कमी कुछ चाल में होगी, कमी होगी इरादों में, जो कहते कामयाबी का हमें नक्शा नहीं मिलता। हम अपने आप पर यारो भरोसा करके तो देखें, कभी भी गिड़गिड़ाने से कोई रुतबा नहीं मिलता। अंतिम रूप से मैं आप सभी को इस परीक्षा के लिए बेहद ही दिल से अनंत शुभकामनाएँ देना चाहता हूँ, ऑल द बेस्ट बोलना चाहता हूँ। बिल्कुल ही कॉन्फिडेंट होकर बिना किसी भय के आप लोग इस परीक्षा को देखने जाइए। अपनी तैयारी पर भरोसा रखिए, अपने आप पर भरोसा रखिए, आपका यह पेपर निश्चित तौर पर अच्छा होगा। और जो आपने पिछले यदि पांच छह महीने से एक एवरेज तैयारी भी की हुई है, चार पांच घंटे की भी तैयारी की हुई है और 50 हार्ड डे चैलेंज को आपने सीरियसली फॉलो किया है, तो निश्चित तौर पर आपको इस परीक्षा में सफलता मिलेगी ही मिलेगी। तो इन्हीं शुभकामनाओं के साथ में मैं अपनी वाणी को विराम देता हूं। बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।